हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो पे। अगर आपको इस टाइम पे एक अच्छा कैमरा वाला smartphone चाहिए और आपका बजट है सत्रह हज़ार रुपया, तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल सही है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैंने आपको टॉप फाइव बेस्ट कैमरा वाला smartphone को बताया है जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे सत्रह हज़ार के अंडर में। वैसे तो इस प्राइस पॉइंट पर काफी सारा फोन है, बट सभी का कैमरा बढ़िया नहीं है। बट हमारे लिस्ट में जितने भी फोन है सभी का कैमरा काफी तगड़ा लेवल का मिलेगा। I mean एक सौ आठ मेगा तक का कैमरा मिलेगा एंड कैमरा का क्वालिटी भी काफी बेटर होगा। एक फोन में ओ का भी सपोर्ट मिलेगा एंड 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा पावरफुल प्रोसेसर मिलेगा, अच्छा डिस्प्ले होगा, फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलेगा और हाँ आठ जीबी तक का रैम भी मिलेगा। तो अगर आपको सत्रह हजार के अंडर में एक अच्छा smartphone चाहिए या फिर एक अच्छा कैमरा वाला ही smartphone चाहिए तो आप इनमें से किसी भी फोन को ले सकते हैं। तो अगर आप इन सभी फोन के बारे में सही ढंग से जानना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो फिर आइए देख लेते हैं आज का वीडियो को।
नंबर एक।
अगर आपका बजट सोलह हज़ार तक में ही है और आपको इस प्राइस रेंज में एक अच्छा प्योर कैमरा वाला smartphone चाहिए तो आप ले सकते हैं इन्फिनिक्स जीरो ट्वेंटी। जी हाँ दोस्तों, इस फोन का कैमरा जो है ना काफी तगड़ा लेवल का है एंड इनके कैमरे में ओ I S का भी सपोर्ट है। इसके अलावा भी इनमें कई सारे अच्छे अच्छे फीचर है। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा चलिए जान लेते हैं डिटेल्स में। स्टार्ट करेंगे डिस्प्ले से, तो इनमें सिक्स पॉइंट सेवन इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा, जिनमें नाइनटी हर्ट्ज का screen refresh rate and one thousand nits का पीक ब्राइटनेस दिया गया है। रिफ्रेश इस फोन का ठीक ठाक ही है, डिस्प्ले का क्वालिटी काफी बेटर मिलेगा और कैमरा फोन में एमोलेड डिस्प्ले मिलता है तो काफी बढ़िया होता है। I mean camera से जो भी फोटोज वीडियोज क्लिक करेंगे वो एमोलेड डिस्प्ले होने के कारण से काफी खूबसूरत दिखेगा। खैर बात करेंगे मेन कैमरा का, तो इस फोन के बैक साइड तीन कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 13 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा 60 मेगापिक्सल का दिया गया है, यानी कि 60 मेगापिक्सल का है। फ्रंट कैमरा का 1.8 का अपर्चर है और उन्हीं में ओआईएस का भी सपोर्ट मिलेगा और प्राइमरी कैमरा का 1.7 का अपर्चर है और पीछे का कैमरा से 2K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। अगर आपको व्लॉगिंग वगैरह करने के लिए एक अच्छा कैमरा वाला smartphone चाहिए तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और आप सोचिए कि सोलह हजार वाले फोन में ओआईएस का सपोर्ट मिल रहा है। इसके अलावा इन कैमरा के अंदर काफी सारा मोड फिल्टर मिल जाएगा, तो नो डाउट कैमरा इस फोन का काफी बढ़िया मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इस फोन का प्रोसेसर का, तो, तो इस फोन में MediaTek Helio G ninety nine वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा। यह एक फोर जी चिपसेट है एंड यह चिपसेट सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है और तीन लाख पचहत्तर हजार के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर ऐसा है कि अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे। I mean सोलह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से प्रोसेसर को ठीक ठाक ही कह सकते हैं, ज्यादा बढ़िया भी नहीं है। खैर बात करेंगे बैटरी का, तो पैंतालीस सौ एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है पैंतालीस वाट का फास्ट चार्जर को एंड ये चार्जर भी आपके फोन को काफी तेजी से चार्ज करके देगा और आपको ठीक ठाक बैकअप मिल जाएगा इससे। और इसमें आठ जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम टू टीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी का, तो इस फोन का बैक साइड जो है ना वो प्लास्टिक का बना हुआ है एंड एल्यूमिनियम का फ्रेम है और बाकी बात डिजाइन जो है ना इस फोन का काफी खूबसूरत सा लगता है, मेरे ख्याल से आपको पसंद पड़ जाएगा डिजाइन। एक सौ छियानवे ग्राम इस फोन का वेट है, वेट को लगभग ठीक ठाक ही कह सकते हैं और सेवन पॉइंट नाइन एम एम का थिकनेस यानी कि ज्यादा मोटा फोन भी नहीं है, काफी पतला सा फोन है। इसके अलावा कुछ छोटी मोटी फीचर की बात करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, डेडिकेटेड स्लॉट भी दिया गया है जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यह फोन XOS 12 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है और इस फोन में डुअल स्पीकर्स भी मिलेगा। तो आइए बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो
तो ये फोन फिलहाल के टाइम पे पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया में मिल जाएगा, यानी कि सोलह हजार रुपया इस फोन का प्राइस है फिलहाल के टाइम पे। अगर आपको सत्रह हजार के अंडर में एक अच्छा प्योर कैमरा वाला smartphone चाहिए तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो फिर चलिए वीडियो में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर दो।
अपने लिस्ट में दूसरा फोन आता है सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy M thirty three five G. जी हाँ दोस्तों, ये फोन भी एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone है एंड यह फोन फिलहाल के टाइम पे सत्रह हजार रुपया में मिल जाएगा। तो आइए देख लेते हैं इस फोन का फीचर्स को। स्टार्ट करेंगे इस फोन का बिल्ड क्वालिटी से ही। तो प्लास्टिक बिल्ड पे बना हुआ ये फोन भी है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। नाइन पॉइंट फोर एम का थिकनेस एंड दो सौ पंद्रह ग्राम इस फोन का वेट है। ये चीज थोड़ा सा ज्यादा जरूर है। इसके अलावा कुछ छोटी मोटी फीचर की बात करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव एम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, डेडिकेटेड स्लॉट भी दिया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर मिलेगा। यह फोन वन वाई फोर पॉइंट वन के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। इसके अलावा कुछ मैन मैन फीचर्स की बात करेंगे तो इनमें 6.6 इंच का full HD plus TFT LCD display देखने को मिलेगा, जिसमें 120 हर्ट्ज का screen refresh rate and 240 hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। 900 नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिलेगा एंड इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी है। बात करेंगे प्रोसेसर का तो एक्जीनोस 1280 वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा। यह एक 5G chipset है एंड यह चिपसेट जो है ना 5 नैनोमीटर पर बना हुआ है और इस प्राइस रेंज के हिसाब से प्रोसेसर जो है ना बढ़िया ही है। I mean अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे। और आपको बता दें कि तीन लाख बीस हजार के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। बात करेंगे बैटरी का तो मैं छह हजार एमएच का एक बड़ा सा बैटरा मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है 25 वाट का चार्जर को। अगर आपको अच्छा खासा बैकअप चाहिए, I mean बड़ा बैटरी वाला एक अच्छा smartphone चाहिए तो इसके लिए यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। नुकसान आपको यहाँ पे थोड़ा सा हो सकता है कि चार्जिंग में हल्का फुल्का टाइम ले सकता है। अगर बात करेंगे कैमरा का तो इसमें क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है जिनका 1.8 का अपर्चर है। सेकंड कैमरा 5 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है। थर्ड कैमरा फोर्थ कैमरा दो दो मेगापिक्सल का है जो कि माइक्रो सेंसर और डेप्थ सेंसर है। इसके अलावा सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। आप पीछे का कैमरा से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर एंड 1080p पर भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर। तो इसमें कोई शक नहीं है, कैमरा इस फोन का काफी बढ़िया मिलेगा और सैमसंग का है तो थोड़ा सा उम्मीद किया जा सकता है। I mean camera इस फोन का बढ़िया है जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर सकते हैं। बात करेंगे रैम स्टोरेज का तो मैं छह जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। अगर आप चाहे तो इस फोन में एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड को लगा सकते हैं। और ये इस फोन का बेस वेरिएंट है और ये वेरिएंट फिलहाल के टाइम पे सत्रह हजार के आसपास में ही देखने को मिलेगा। इस फोन का और एक वेरिएंट आता है आठ एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे साढ़े अठारह हजार के आसपास में है। तो आप अपने बजट के हिसाब से इन दोनों वेरिएंट में से किसी को भी ले सकते हैं। ये दोनों वेरिएंट एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone है। तो चलिए फिर वीडियो में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर तीन।
अपने लिस्ट में तीसरे नंबर पे आता है Realme की तरफ से Realme 9 4G। जी हाँ दोस्तों, इस फोन को भी एक अच्छा प्योर कैमरा वाला smartphone कह सकते हैं। कुछ दिन पहले ये फोन चौदह हजार पंद्रह हजार रुपए में खुलेआम बिक रहा था, बट अभी इस फोन का प्राइस थोड़ा सा बढ़ गया है। लेकिन दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, फोन सत्रह हजार रुपया में ही मिलेगा। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन है, चलिए जान लेते हैं डिटेल्स में। तो इस फोन में सिक्स पॉइंट फोर इंच का full HD plus AMOLED display देखने को मिलेगा, जिसमें नाइनटी हर्ट्ज का screen refresh rate and one eighty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है और चार सौ तीस का ब्राइटनेस भी मिलेगा। तो इस फोन का एमोलेड डिस्प्ले है तो काफी अच्छी बात है, इसका काफी सारा बेनिफिट्स भी है। बात करेंगे कैमरा का तो इस फोन के बैक साइड तीन कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का है। प्राइमरी कैमरा में सैमसंग एच एम सिक्स वाला सेंसर देखने को मिलेगा एंड प्राइमरी कैमरा का 1.7 का अपर्चर भी है। तो कैमरा इस फोन का काफी बढ़िया मिलेगा जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। और आप पीछे का कैमरा से टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। तो अगर आपको एक अच्छा स्पेशल कैमरा वाला smartphone चाहिए तो इसके लिए ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बात करेंगे परफॉर्मेंस एंड पावर हाउस का तो इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 वाला एक अच्छा फोर जी चिपसेट देखने को मिलेगा। यह चिपसेट सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है और दो लाख अस्सी हजार के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर इस फोन का ऐसा है कि ठीक ठाक ही है, ज्यादा हैवी गेमिंग इस फोन में आप नहीं कर पाएंगे, आपको पहले ही बता दे रहे हैं। बात करेंगे बैटरी का तो पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का चार्जर को। चार्जर इस प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक ठाक चार्जर ही है। बात करेंगे रैम स्टोरेज का तो छह जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम दो सौ छप्पन जीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। बाकी बात ये फोन प्लास्टिक बिल्ड पे ही बना हुआ फोन है, प्लास्टिक का बैक प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। सेवन पॉइंट नाइन एमएम का थिकनेस एंड एक सौ अठहत्तर ग्राम इस फोन का वेट है। थ्री पॉइंट फाइव एमएम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। सिक्योरिटी के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर मिलेगा और फेस अनलॉक का सपोर्ट भी है। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो Realme UI 3.0 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। आइए बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो इस फोन का बेस वेरिएंट का प्राइस फिलहाल के टाइम पे पड़ जाएगा सत्रह हजार रुपया। दूसरा वाला वेरिएंट है आठ एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे अट्ठारह हजार रुपया है। तो अगर आपको अभी के टाइम पे सत्रह हजार रुपये में एक अच्छा प्योर कैमरा वाला smartphone चाहिए तो यह फोन भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो वीडियो में आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर चार।
अपने लिस्ट के चौथे नंबर पे आता है सैमसंग की तरफ से ही Samsung Galaxy F twenty three five G. हमारे लिस्ट में सैमसंग का और एक फोन था सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी थ्री। जी हाँ दोस्तों, कैमरा के लिए ये दोनों फोन बिल्कुल सही है। यह फोन फिलहाल के टाइम पे पंद्रह हजार रुपया में मिलेगा। तो आइए देख लेते हैं क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है। तो स्टार्ट कर लेते हैं इस फोन का बिल्ड क्वालिटी से। तो प्लास्टिक बिल्ड पे ही बना हुआ फोन है, प्लास्टिक का बैक प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एट पॉइंट फोर एमएम का थिकनेस एंड एक सौ अंठानवे ग्राम इस फोन का वेट है। और बाकी बात डिजाइन वगैरह काफी प्यारा सा लगता है देखने में, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, ये काम आपका है। इसके अलावा कुछ बेसिक फीचर की बात करेंगे तो 3.5 mm वाला हेडफोन जैक मिलेगा, ट्रिपल कार्ड स्लॉट भी दिया गया है जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। सिक्योरिटी के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी मिलेगा। यह फोन वन वाई फोर पॉइंट वन के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड ट्वेल्व पर बेस है। इस फोन के बैक साइड तीन कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि आठ मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा दो मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा भी आठ मेगापिक्सल का है। नो डाउट कैमरा इस फोन का काफी बढ़िया मिलेगा जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप पीछे का कैमरा से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर, तो ये चीज बढ़िया ही है। बात करेंगे डिस्प्ले का तो इनमें सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का full H D plus T F T LCD display देखने को मिलेगा जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का screen refresh rate and two forty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। सिक्स हंड्रेड नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिलेगा एंड इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी है। डिस्प्ले इस फोन का बढ़िया है। अब बात करते हैं इस फोन का प्रोसेसर का तो, तो इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा। यह प्रोसेसर एट नैनोमीटर पर बना हुआ है और तीन लाख के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। देखिए पंद्रह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से प्रोसेसर बढ़िया ही है। अगर अगर आप इस फोन में हल्का फुल्का गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। बात की जाए बैटरी का तो इनमें पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है ट्वेंटी फाइव वाट का चार्जर को। ये चार्जर को भी एक एवरेज टाइप का ही चार्जर कह सकते हैं, ज्यादा बढ़िया भी नहीं है और ज्यादा खराब भी नहीं है। आइए फिर बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो, तो ये फोन दो वेरिएंट में आता है। पहला आता है चार एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया है। दूसरा वाला वेरिएंट है छह एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे सोलह हजार रुपया है। और ये दोनों वेरिएंट एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone है। तो अगर आपको सत्रह हजार के अंडर में एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone चाहिए जिनमें कैमरा काफी तगड़ा लेवल का मिल जाए तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो फिर चलिए वीडियो में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का आखिरी फोन का।
नंबर पाँच।
अपने लिस्ट में आखिरी फोन आता है मोटो की तरफ से Motorola G sixty two five G. मैंने ये फोन उनके लिए सिलेक्ट किया है जिनको सत्रह हजार के अंडर में एक अच्छा ऑलराउंडर टाइप का best value for money smartphone चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये फोन एक अच्छा तगड़ा लेवल का smartphone है, इनमें सभी फीचर काफी बढ़िया मिलेगा। तो आइए देख लेते हैं क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है। स्टार्ट करेंगे इस फोन का भी बिल्ड क्वालिटी से। तो प्लास्टिक बिल्ड पे बना हुआ ये फोन भी है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एट पॉइंट नाइन एम एम का थिकनेस एंड एक सौ चौरासी ग्राम इस फोन का वेट है। ये चीज को लगभग नॉर्मल ही कह सकते हैं। और कुछ बेसिक फीचर की बात करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, हाइब्रिड स्लॉट दिया गया है, सिक्योरिटी के लिए फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यह फोन स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आता है जो कि रन करता है एंड्रॉइड ट्वेल्व पर। इनमें वन ईयर का Android update and three year का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा, जो कि ये चीज काफी बढ़िया है। अगर आपको प्योर क्लीन यूआई वाला एक अच्छा smartphone चाहिए तो इसके लिए भी ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बात करेंगे इस फोन का कुछ मेन मेन फीचर्स का तो, तो इस फोन में साढ़े छह इंच का full H D plus I P S L C D display देखने को मिलेगा, जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का screen refresh rate and two forty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है एंड पांच सौ निट्स का ब्राइटनेस भी मिलेगा। तो डिस्प्ले नो डाउट इस प्राइस रेंज के हिसाब से काफी बढ़िया मिलेगा। स्मूथनेस भी काफी बढ़िया है जिसके कारण ये फोन काफी स्मूथली वर्क करेगा एंड अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी काफी स्मूथली कर पाएंगे। बात करेंगे प्रोसेसर का तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन फाइव वाले एक अच्छा पावरफुल गेमिंग चिपसेट देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यह एक फाइव जी चिपसेट है एंड यह चिपसेट सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है और फोर लाख प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। तो नो डाउट प्रोसेसर इस फोन का काफी पावरफुल है। अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे, इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। I mean अगर आपको पंद्रह सोलह हजार रुपए में एक अच्छा गेमिंग वाला smartphone चाहिए तो इसके लिए भी ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बात करेंगे बैटरी का तो पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है ट्वेंटी वाट का चार्जर को। आइए बात करते हैं इस फोन का कैमरा का। तो इनमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा आठ मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा दो मेगापिक्सल का है जो कि माइक्रो सेंसर है और सेल्फी कैमरा सोलह मेगापिक्सल का है। इस फोन के पीछे का कैमरा से मैक्सिमम टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड सिक्सटी एफपीएस पर, और फ्रंट कैमरा से केवल टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं केवल थर्टी एफपीएस पर। तो कैमरा भी इस फोन का बढ़िया ही मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का। तो इनमें सिक्स जीबी का RAM and one twenty eight GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। तो फिर आइए बात कर लेते हैं इस फोन का प्राइस का। तो, तो ये फोन भी दो वेरिएंट में आता है। पहला आता है छह एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे पंद्रह हजार रुपया है। दूसरा वाला वेरिएंट है आठ एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे सत्रह हजार रुपया है। अगर आपको सोलह सत्रह हजार रुपए में एक अच्छा ऑलराउंडर टाइप का बेस्ट smartphone चाहिए तो यह फोन भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। देखिए अब आपके पास पांच best camera smartphone है, आप इनमें से किसी भी फोन को ले सकते हैं। ये सभी फोन एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।